हेलो फ्रेंड्स, सफलताकारी इंस्टीट्यूट के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और दोस्तों सब्सक्राइब करें, ठीक है। दोस्तों, हिंदी के प्रश्नों के साथ फिर हम उपस्थित हैं, तो चलिए बात करते हैं हिंदी में क्वेश्चन नंबर वन की। कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा रासो, कौन सा रासो आल्हाखंड के नाम से प्रसिद्ध है? ऑप्शन नंबर ए है Prithviraj Raso, option number B है खुमान रासो, ऑप्शन नंबर सी है परमाल रासो और ऑप्शन नंबर डी है विसलदेव रासो। तो दोस्तों कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा रासो आल्हाखंड के नाम से प्रसिद्ध है? तो इसमें हो जाएगा आपका option number C Parmal Raso. Option number C हो जाएगा परमाल रासो। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है हिंदी समाचार पत्र बंगदूत प्रकाशित हुआ था। <clears throat> हिंदी समाचार पत्र बंगदूत प्रकाशित हुआ था। ऑप्शन नंबर ए 1826 में, ऑप्शन नंबर बी अट्ठारह में, ऑप्शन नंबर सी अट्ठारह में और ऑप्शन नंबर डी अट्ठारह में। तो दोस्तों हिंदी समाचार पत्र बंगदूत यह प्रकाशित हुआ था कब? अट्ठारह में। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा अट्ठारह में। M R Martin, sorry R M Martin, कौन? आर एम मार्टिन, ठीक है, और राजा राम मोहन राय द्वारा कलकत्ता से प्रकाशित किया गया। फिर से सुन लीजिए, आर एम मार्टिन और राजा राम मोहन राय द्वारा कलकत्ता से प्रकाशित किया गया और कहा जाता है कि यह तीन भाषाओं में बंगला, हिंदी और फारसी में छपता था। बंगला, हिंदी और फारसी में छपता था। अगला क्वेश्चन, बंगदूत नामक पत्र हिंदी में किसके द्वारा निकाला गया? बंगदूत नामक पत्र हिंदी के किसके द्वारा निकाला गया? Option number A Acharya Hazari Prasad Dwivedi, option number B Raja Ram Mohan Roy, option number C Ishwar Chandra Vidyasagar और ऑप्शन नंबर डी पंडित जुगल किशोर। अभी हमने आपको बता दिया था दोस्तों, राजा राम मोहन राय और एम आर एम मार्टिन के द्वारा यह प्रकाशित किया गया था। तो इसमें आपके पास एक ऑप्शन है, कौन सा? राजा राम मोहन राय। तो यही आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रभाषा संदेश पाक्षिक पत्र कहाँ से प्रकाशित होता है? राष्ट्रभाषा संदेश पाक्षिक पत्र कहाँ से प्रकाशित होता है? ऑप्शन नंबर ए है इलाहाबाद से, ऑप्शन नंबर बी है वाराणसी से, ऑप्शन नंबर सी है वर्धा से और ऑप्शन नंबर डी है उज्जैन से। तो दोस्तों राष्ट्रभाषा संदेश जो पाक्षिक प्रकाशन है यह इलाहाबाद प्रयागराज से, इलाहाबाद प्रयागराज से प्रकाशित होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है। जिसके प्रथम प्रधान संपादक थे वह राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन थे। कौन थे? जो इसके प्रथम प्रधान संपादक थे वह कौन थे? राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन। अगला क्वेश्चन, समाचार सुधा वर्षण किस प्रकार का पत्र था? समाचार सुधा वर्षण किस प्रकार का पत्र था? ऑप्शन नंबर ए है साप्ताहिक, ऑप्शन नंबर बी है दैनिक, ऑप्शन नंबर सी है पाक्षिक और ऑप्शन नंबर डी है मासिक। तो दोस्तों यह कैसा पत्र था? दैनिक था। कैसा था? दैनिक था। तो आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अठारह सौ चौवन ईस्वी में, कब? अठारह सौ चौवन ईस्वी में कलकत्ता से, कहाँ से? कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था। यह हिंदी का पहल, पहला दैनिक पत्र था। ध्यान दीजिएगा, सु, समाचार सुधा वर्षण हिंदी का पहला दैनिक पत्र था, अर्थात तो रोज प्रकाश, और इसके संपादक थे श्याम सुंदर सेन। कौन था? श्याम सुंदर सेन। अठारह सौ चौवन में कलकत्ता से प्रकाशित हुआ, इसके संपादक थे श्याम सुंदर सेन, ठीक है, और यह हिंदी का पहला दैनिक पत्र था। अगला क्वेश्चन, अंधेर नगरी नाटक के रचनाकार कौन है? अंधेर नगरी नाटक के रचनाकार कौन है? ऑप्शन नंबर ए है Jaishankar Prasad, option number B है Mohan Rakesh, option number C है भारतेंदु हरिश्चंद्र और ऑप्शन नंबर डी है भीष्म साहनी। तो दोस्तों इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? अंधेर नगरी नाटक के नाटककार तो दोस्तों Bharatendu Harishchandra, option number C आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो अंधेरी नगरी नाटक के रचयिता जो है वह भारतेंदु हरिश्चंद्र है और भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा लिखित अन्य नाटक भी हैं, जैसे कर्पूर मंजरी के, भारत जननी, वैदिक हिंसा हिंसा न भवती और भारत दुर्दशा। फिर से सुन लीजिए, भारतीय अंधेरी नगरी किसकी है? भारतेंदु हरिश्चंद्र की है और इनके द्वारा रचित अन्य नाटक भी हैं, कर्पूर मंजरी, भारत जननी, वैदिक हिंसा हिंसा न भवती और भारत दुर्दशा। अगला क्वेश्चन देखिए, वीरों का कैसा हो वसंत कविता किसने लिखी है? वीरों का कैसा हो वसंत कविता किसने लिखी है? ऑप्शन नंबर ए है Subhadra Kumari Chauhan, option number option number A है Sumitra Kumari Chauhan, option number B है Subhadra Kumari Chauhan, option number C है माखनलाल चतुर्वेदी <clears throat> और ऑप्शन नंबर डी है रामधारी सिंह दिनकर। तो दोस्तों वीरों का कैसा हो वसंत यह किसके द्वारा रचित? सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा। आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आज पत्र के प्रथम संपादक, आज पत्र के प्रथम संपादक ऑप्शन नंबर ए है आपका Babu Shiv Prasad Gupta, option number B है Ramakrishna Raghunath Khadilkar, option number C है बाबू श्री प्रकाश जी और ऑप्शन नंबर डी है बाबू राव विष्णु पराडकर। तो दोस्तों आज पत्र के जो प्रथम संपादक हैं वो श्री प्रकाश जी हैं। कौन है? श्री प्रकाश जी हैं। इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तो <clears throat> आज पत्र का प्रकाशन 5 सितंबर 1920 को, आज पत्र का जो प्रकाशन है वह 5 सितंबर 1920 को, ठीक, 5 सितंबर 1920 को कहाँ से? वाराणसी से हुआ था, वाराणसी से हुआ था, जिसके संस्थापक शिव प्रसाद गुप्त थे और प्रथम संपादक श्री प्रकाश एवं प्रधान संपादक बाबूराव विष्णु पराडकर थे। फिर से सुनिए, प्रथम संपादक श्री प्रकाश एवं प्रधान संपादक बाबूराव विष्णु पराडकर थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन, आज समाचार पत्र का प्रकाशन कब आरंभ हुआ था? आज समाचार पत्र का प्रकाशन कब आरंभ हुआ था? तो इसमें ऑप्शन नंबर ए है 15 जनवरी 1920, ऑप्शन नंबर बी है 22 अप्रैल 1920, ऑप्शन नंबर सी है 2 जुलाई 1920 और ऑप्शन नंबर डी है 5 सितंबर 1920। तो अभी हमने आपको बताया 5 सितंबर 1920, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आज समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे? आज समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे? हमने इसको भी अभी आपको बताया है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए है Shyam Sundar Das, option number B है Baburao Vishnu Paradkar, option number C है शिव प्रसाद गुप्त और ऑप्शन नंबर डी है रामचंद्र शुक्ल। तो हमने अभी आपको बताया था कौन है इसके संस्थापक, शिव प्रसाद गुप्त। तो आपका कौन सा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, शिव प्रसाद गुप्त आज समाचार पत्र के संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन, तद्भव पत्रिका के संपादक का नाम बताइए। तद्भव पत्रिका के संपादक का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए है Leeladhar Jagudi, option number B है Vishwanath Prasad Tiwari, option number C है हरि प्रकाश उपाध्याय और ऑप्शन नंबर डी है अखिलेश। तो दोस्तों तद्भव पत्रिका के जो संपादक हैं उनका नाम क्या है? अखिलेश। क्या नाम है उनका? अखिलेश। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? Option number D. अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है निराला किस पत्रिका से संबंधित नहीं थे? निराला किस पत्रिका से संबंधित नहीं थे? ऑप्शन नंबर ए है सुधा, ऑप्शन नंबर बी है इंदु, ऑप्शन नंबर सी है समन्वय और ऑप्शन नंबर डी है मतवाला। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसमें आपका सही हो जाएगा, इंदु। कौन सा ऑप्शन? इंदु। ठीक, तो लेकिन यहाँ इंदु, ठीक है, तो इन इंदु किसकी है? तो इंदु जय जयशंकर प्रसाद जी की है इंदु पत्रिका। ठीक, इंदु पत्रिका किसकी है? जयशंकर प्रसाद की है। बाकी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा लिखा गया है सुधा, समन्वय और मतवाला। सुधा, समन्वय और मतवाला, यह तीन के तीनों किसके द्वारा लिखा गया? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा। अगला क्वेश्चन, भारतेंद्र युग में निकलने वाली पत्रिका युग में है। ऑप्शन नंबर ए है कवि वचन Sudha, Hindi Pradeep, Saraswati Madhuri, option number C Kalpana Gyanodaya, option number D है नवनीत कादम्बिनी। तो Kavi Vachan Sudha, Hindi Pradeep, option number B Saraswati Madhuri, option number C Kalpana Gyanodaya और ऑप्शन नंबर डी नवनीत कादम्बनी। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। भारतेंदु युग में निकलने वाली जो पत्रिका युग में है वह कवि वचन सुधा और हिंदी प्रदीप है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। कवि वचन सुधा का संपादन भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया। कब किया? अठारह सौ सड़सठ में। कवि वचन सुधा का संपादन भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया। कब? अठारह सौ सड़सठ में। तथा हिंदी प्रदीप पत्रिका का संपादन सितंबर 1877 में बालकृष्ण भट्ट ने किया था। फिर से सुनिएगा, कवि वचन सुधा का संपादन भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अठारह सौ सड़सठ में तथा हिंदी प्रदीप पत्रिका का संपादन सितंबर 1877 में, सितंबर 1877 में बालकृष्ण भट्ट ने और भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कब किया? अठारह सौ सड़सठ में कवि वचन सुधा का। ठीक, अगला क्वेश्चन, मतवाला पत्रिका के अस्थायी स्तंभ चाबुक में निराला जी अपनी रचना किस नाम से लिखते थे? मतवाला पत्रिका के अस्थायी स्तंभ चाबुक में निराला जी अपनी रचना किस नाम से लिखते थे? ऑप्शन नंबर ए है Gargaj Singh Verma, option number B है सूर्यकांत, ऑप्शन नंबर सी है निराला और ऑप्शन नंबर डी है रमता जोगी। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, गरगज सिंह वर्मा। क्या होगा? गरगज सिंह वर्मा। तो मतवाला पत्रिका के अस्थायी स्तंभ चाबुक में निराला जी अपनी रचना गरगज सिंह वर्मा साहित्य शार्दुल नाम से लिखते थे। एक नाम और इसका है, क्या है? शार्दुल। ठीक, शार्दुल नाम से लिखते थे। ठीक है, और मतवाला में मतवाले की बहक, चलती चक्की, मतवाले का चाबुक पत्र के अस्थायी स्तंभ थे। ठीक है, मतवाला कलकत्ता से वर्ष 1923 में निकला था। ध्यान दीजिएगा, जो मतवाला पत्रिका है वह कब निकला? 1923 में। कहाँ से? 1923 में कहाँ से निकला? कलकत्ता से। कहाँ से? कलकत्ता से। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है जयशंकर प्रसाद द्वारा संपादित पत्रिका का नाम था। जयशंकर प्रसाद द्वारा संपादित पत्रिका का नाम था। ऑप्शन नंबर ए है कहानी, ऑप्शन नंबर बी है इंदु, ऑप्शन नंबर सी है सरस्वती और ऑप्शन नंबर डी है ब्राह्मण। तो दोस्तों जयशंकर प्रसाद द्वारा संपादित कविता का पत्रिका का नाम था। तो दोस्तों दिए गए जो विकल्प है किसी पत्रिका का संपादन जयशंकर प्रसाद ने इसमें से नहीं किया है, ठीक है, लेकिन यह पीजीटी परीक्षा में पूछ लिया गया था, ठीक है। जो आपकी यह कहानी है, कहानी में भैरव प्रसाद गुप्त, और इंदु जो है वह अंबिका प्रसाद गुप्त और सरस्वती है ये महावीर प्रसाद द्विवेदी तथा अन्य जो ब्राह्मण है, ठीक है, वो प्रताप नारायण मिश्र के द्वारा है, ठीक है। तो यह आपका ऑप्शन ही इसमें नहीं है, ठीक। तो अगले वैसे हमने बता दिया है कहानी किसका है, भैरव प्रसाद गुप्त। इंदु किसका है, अंबिका प्रसाद गुप्त। सरस्वती महावीर प्रसाद द्विवेदी तथा अन्य जो है ब्राह्मण आपका वह प्रताप नारायण मिश्र का है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन, वैदेही वनवास किसकी रचना है? वैदेही वनवास किसकी रचना है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है Ayodhya Singh Upadhyay Hariaudh, option number B है Ramdhari Singh Dinkar, option number C है मैथिली शरण गुप्त और ऑप्शन नंबर डी है श्रीधर पाठक। वह तो दोस्तों वैदेही वनवास यह अयोध्या सिंह हरिऔध की रचना है। किसकी है? Ayodhya Singh Upadhyay Hariaudh, option number A आपका सही हो जाएगा। तो इनकी अन्य जो कृतियां हैं जैसे वो है चौखे चौपादे, चौखे चौपदे, ऑप्शन इसमें जो अगली रचना है इनकी रामकलश, प्रेम प्रपंच, कर्मवीर, प्रेम पुष्पहार, पद्म प्रसून, रसिक रहस्य, पुराम्बु प्रवाह, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अज्ञेय किस पत्र के संपादक रहे? अज्ञेय किस पत्र के संपादक रहे? ऑप्शन नंबर ए है Vishal Bharat, option number B है सैनिक, ऑप्शन नंबर सी है दिनमान और ऑप्शन नंबर डी है ये सभी। तो दोस्तों अज्ञेय इन सभी के संपादक रहे हैं, अज्ञेय इन सभी के संपादक रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। विशाल भारत, सैनिक तथा दिनमान के संपादक सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय थे, ठीक। अगला क्वेश्चन, प्रतीक पत्रिका के संपादक थे, प्रतीक पत्रिका के संपादक थे। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा Amrit Rai, option number B हो जाएगा Bhairav Prasad Gupt, option number C हो जाएगा अज्ञेय और ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इला चंद्र जोशी, ठीक। तो प्रतीक पत्रिका के संपादक थे कौन? अज्ञेय जी। कौन थे? Agyeya ji, option number C इसमें आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, दिनमान और प्रतीक के संपादक के रूप में जिन्हें ख्याति प्राप्त हुई है वे कौन है? ठीक, तो ऑप्शन नंबर ए है Banarsi Das Chaturvedi, option number B है अज्ञेय, ऑप्शन नंबर सी है अमृत राय और ऑप्शन नंबर डी है धर्मवीर भारती। तो दिनमान और प्रतीक, तो दोस्तों अभी हमने अगले क्वेश्चन में आपको बताया कि प्रतीक के संपादक थे अज्ञेय जी, तो यहाँ भी प्रतीक आ गया, तो जो प्रतीक का संपादक वही दिनमान का है, तो अर्थात अज्ञेय जी, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, तुलसीदास किसकी कविता है? तुलसीदास किसकी कविता है? Option number A Muktibodh, option number B Agyeya, option number C Harivansh Rai Bachchan, option number D Suryakant Tripathi Nirala. तो तुलसीदास कवि किसकी कविता है? Option number A Muktibodh, B Agyeya, C Harivansh Rai Bachchan, D Suryakant Tripathi Nirala. तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो तुलसीदास किसकी रचना है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की काव्य रचना है। इनकी जो अन्य काव्य रचनाएं हैं वह जैसे अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता, अड़िमा, नए पत्ते, बेला, अर्चना तथा आराधना। <clears throat> ठीक, जो तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की अन्य रचनाएं हैं फिर से एक बार सुन लें। अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता, अड़िमा, नए पत्ते, बेला, अर्चना तथा आराधना इत्यादि। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> कह रहा है निम्नलिखित में से एक तथ्य गलत है, वह है। ऑप्शन नंबर ए है कर्मवीर पत्र के संपादक माखनलाल चतुर्वेदी थे, यह तो सही है। ऑप्शन नंबर बी आजकल दिल्ली से प्रकाशित होने वाली पत्रिका है, यह भी सही है। ऑप्शन नंबर सी दिनमान के प्रथम संपादक रघुवीर रहस्य हैं, दिनमान के प्रथम संपादक रघुवीर सहाय थे, यह गलत है। ऑप्शन नंबर डी पहल पत्रिका जबलपुर से प्रकाशित थी, यह भी सही है। तो दिनमान के जो प्रथम संपादक थे वह अज्ञेय जी थे, जबकि इसमें क्या लिखा हुआ है रघुवीर सहाय, तो यह आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, अज्ञेय जी ने दिनमान के प्रथम संपादक का कार्य किया और उनकी टीम में समाजवादी सोच के साहित्यकार पत्रकार थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। कौन सी कृति महादेवी वर्मा की है? कौन सी कृति महादेवी वर्मा की है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है निहारिका, ऑप्शन नंबर बी है साकेत, ऑप्शन नंबर सी है कामायनी और ऑप्शन नंबर डी है प्रिय प्रवास। तो दोस्तों उपयुक्त कवियों कृतियों में महादेवी वर्मा की कोई कृति नहीं है, इसमें इसमें महादेवी वर्मा की कोई कृति नहीं है, लेकिन यह भी पूछा गया क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल में 25 अक्टूबर को 2018 में पूछा गया था। तो निहार नामक जो कविता संग्रह है वह 1930 में निहारिका प्रकाशित हुआ था। साकेत मैथिली शरण गुप्त का है।
साकेत मैथिली शरण गुप्त का है। कामायनी जयशंकर प्रसाद की रचना है। प्रिय प्रवास अयोध्या सिंह उपाध्याय की रचना है, ठीक है। और यह जो निहारिका है, यह निहारिका नामक काव्य कृति सुधाकर पांडे की है। किसकी है? कृति सुधाकर पांडे की है यह काव्य कृति, ठीक है। तो फिर से सुनिएगा, निहारिका किसकी है? सुधाकर पांडे की। निहारिका किसकी है? सुधाकर पांडे की, ठीक। साकेत किसकी रचना है दोस्तों? तो साकेत किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की। कामायनी किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद की। और प्रिय प्रवास किसकी रचना है? अयोध्या सिंह उपाध्याय की। तो इसमें कौन सी कृति महादेवी वर्मा की है दोस्तों? यह ऑप्शन नहीं दिया है। चलिए अगला क्वेश्चन, विशाल भारत पत्र के प्रथम संपादक थे। क्या कह रहा है? विशाल भारत पत्र के प्रथम संपादक थे। ऑप्शन नंबर ए है Mohan Singh Sengar, option number B है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, ऑप्शन नंबर सी है इलाचंद जोशी और ऑप्शन नंबर डी है पंडित बनारसी दास चतुर्वेदी। तो दोस्तों विशाल भारत पत्र के जो संपादक हैं वह कौन था? Pandit Banarsi Das Chaturvedi. Option number D आपका सही हो जाएगा, पंडित बनारसी दास चतुर्वेदी। मॉडर्न रिव्यू और प्रवासी के सर्वस्व रामानंद चट्टोपाध्याय ने हिंदी जनता की सेवा के लिए वर्ष 1928 में विशाल भारत नामक मासिक पत्रिका पर का प्रकाशन किया था, जिसके संपादक थे पंडित बनारसी दास चतुर्वेदी। ठीक, मॉडर्न रिव्यू और प्रवासी के सर्वस्व रामानंद सब कुछ थे रामानंद चट्टोपाध्याय। ठीक है, तो अगर ये कहा जाए, ठीक है, कि इसके संचालक कौन थे, ठीक है, तो क्या कहेंगे आप? रामानंद चट्टोपाध्याय। लेकिन अगर संपादक की बात करता है तो कौन करेगा? विशाल भारत का पंडित बनारसी दास चतुर्वेदी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, <clears throat> लेखक और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा गलत है? लेखक और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा गलत है? ऑप्शन नंबर ए है संस्कृत के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर, यह आपका सही है। ऑप्शन नंबर बी रसज्ञ रंजन आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, यह भी आपका सही है। Option number C Skandagupta Lakshmi Narayan Mishra, यह आपका गलत है। और ऑप्शन नंबर डी अशोक के फूल आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, यह आपका सही है। तो दोस्तों स्कंदगुप्त या लक्ष्मी नारायण मिश्र का नहीं है, यह है <clears throat> जयशंकर प्रसाद का। किसका है? जयशंकर प्रसाद का। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, क्योंकि पूछा गया है कौन सा जोड़ा गलत है। अगला क्वेश्चन, हंस का संपादन किसने किया? हंस का संपादन किसने किया? तो ऑप्शन नंबर ए है इसमें प्रेमचंद्र, ऑप्शन नंबर बी है अमृत राय, ऑप्शन नंबर सी है शिवदान सिंह चौहान और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से सभी ने। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इनमें से सभी ने।
मुंशी प्रेमचंद्र ने साहित्यिक पत्रिका हंस की स्थापना कब की? मुंशी प्रेमचंद्र ने साहित्यिक पत्रिका हंस की स्थापना की 1930 में। कब की? 1930 में। कहाँ की? बनारस में की। प्रेमचंद्र जी की मृत्यु हो गई 1936 में। कब हुई? प्रेमचंद्र जी की मृत्यु हो गई 1936 में, ठीक है। और यह जो मासिक रूप से निकलता रहा, ठीक निकलता रहा फिर भी, ठीक है। मृत्यु के उपरांत इसके बाद प्रसिद्ध कथाकार, ठीक है, जैनेन्द्र तथा प्रेमचंद्र की पत्नी शिवरानी देवी ने संयुक्त रूप से इसका संपादन किया, ठीक। बाद के कुछ वर्षों में शिवदान सिंह चौहान, श्रीपत राय और अमृत राय के पश्चात नरोत्तम नागर ने भी इसका संचालन किया है। तो प्रेमचंद्र ने भी इसका संपादन किया, उसके बाद शिवदान सिंह ने किया और उसके बाद अमृत राय ने किया। तो हंस का संपादन इन सभी ने किया है। अगला क्वेश्चन, हिंदी की कालजयी पत्रिका हंस के संस्थापक का नाम। कालजयी पत्रिका हंस के संस्थापक का नाम, तो हमने अभी पिछले क्वेश्चन में आपको बताया है कि हंस के संस्थापक का नाम क्या था? प्रेमचंद्र। प्रेमचंद्र, तो ऑप्शन नंबर बी तो सही हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन कह रहा है हंस पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ? दोस्तों अभी हमने यह भी आपको बताया है। ऑप्शन नंबर ए है आपका मुंबई, ऑप्शन नंबर बी है बनारस, ऑप्शन नंबर सी है दिल्ली और ऑप्शन नंबर डी है जयपुर। तो क्या हो जाएगा इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी बनारस, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित पत्रिकाओं के प्रकाशन का सही अनुक्रम। निम्नलिखित पत्रिकाओं के प्रकाशन का सही अनुक्रम। ऑप्शन नंबर ए है हंस, आलोचना, रविवार और सरस्वती। ऑप्शन नंबर बी है आलोचना, सरस्वती, रविवार, हंस। ऑप्शन नंबर सी है रविवार, हंस, सरस्वती, आलोचना। ऑप्शन नंबर डी है सरस्वती, हंस, आलोचना और रविवार। तो दोस्तों इसमें से आपका कौन ऑप्शन सही हो जाएगा? जहां तक सरस्वती सम, सम, जो है पत्रिका है यह 1900 में, सरस्वती जो पत्रिका है यह 1900 में प्रकाशित हुई। कब प्रकाशित हुई सरस्वती पत्रिका? 1900 में। तो दोस्तों जब सरस्वती 1900 में प्रकाशित हुई, ठीक है, और हंस 1930 में प्रकाशित हुआ है। हंस कब? 1930 में और सरस्वती उससे पहले, ठीक है। तो देखिए आपका वैसे ही गलत हो जाएगा यहाँ, क्योंकि हंस और सरस्वती देखिए आगे पीछे यहाँ सी ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सी कट जाएगा। सरस्वती यहाँ ऑप्शन नंबर ए में सबसे बाद में दे दिया गया, हंस सबसे पहले दे दिया गया, यह भी गलत हो जाएगा, ठीक है। आलोचना, सरस्वती और तो आलोचना का संपादन कब हुआ? तो दोस्तों आलोचना का उन्नीस सौ क्या, तो फिर आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देख लीजिए सरस्वती पत्रिका का जो संपादन हुआ वह कब हुआ? उन्नीस सौ ईस्वी में। सरस्वती का कब हुआ? उन्नीस सौ ईस्वी में, ठीक। हंस का जो संपादन हुआ वह उन्नीस सौ तीस में हुआ। हंस का कब हुआ? उन्नीस सौ तीस में। आलोचना का हुआ उन्नीस सौ इक्यावन में। आलोचना का कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन में। और इसके बाद आता है रविवार का उन्नीस सौ सतहत्तर में। कब आया? रविवार का आया उन्नीस सौ सतहत्तर में। अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं।
कह रहा है कवि और उनकी रचना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? कवि और उनकी रचना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है शिवराज भूषण भूषण द्वारा, शब्द रसायन देव द्वारा, परिमल सूर्यकांत त्रिपाठी, परिमल किसके द्वारा? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा, और डी है उद्धव शतक किसके द्वारा? भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा। फिर से सुनिएगा, कवि और उनकी रचना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है शिवराज भूषण भूषण के द्वारा, यह तो सही है। ऑप्शन नंबर बी है शब्द रसायन किसके द्वारा? देव के द्वारा, यह भी सही है। सी ऑप्शन है परिमल सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा, यह भी सही है। और लास्ट में दिया है उद्धव शतक भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा। तो दोस्तों यही आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, और ऑप्शन नंबर डी आपका यही सही आंसर रहेगा। तो उद्धव शतक या भारतेंदु हरिश्चंद्र का नहीं है, किसका? जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है। किसकी? जगन्नाथ दास रत्नाकर की। किसकी रचना है? जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है। अगला क्वेश्चन, सम्मेलन पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? सम्मेलन पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? Option number A Delhi, option number B Banaras, option number C Calcutta, option number D Allahabad. A Delhi, B Banaras, C Calcutta, D Allahabad. अर्थात सम्मेलन पत्रिका जो का जो प्रकाशन हुआ होता है वो कहाँ से हो रहा है दोस्तों? इलाहाबाद से। कहाँ से हो रहा है? इलाहाबाद से। ठीक, सम्मेलन पत्रिका का प्रकाशन कब से शुरू हुआ? 1913 से। <clears throat> कब से? 1913 से। गिरिजा कुमार घोष, ध्यान से सुनिएगा, गिरिजा कुमार घोष तथा राम नरेश त्रिपाठी ने संपादन इलाहाबाद से हुआ। इन्हीं के संपादन में, संपादन में था इलाहाबाद से। ठीक है, 1913 में गिरिजा कुमार घोष, राम नरेश त्रिपाठी ने इलाहाबाद से इसका संपादन किया। ठीक है, हिंदी साहित्य सम्मेलन द्वारा इस पत्रिका का प्रकाशन होता था। किसके द्वारा? हिंदी साहित्य सम्मेलन द्वारा। ठीक, और यह त्रैमासिक पत्र के रूप में आज भी शोध समीक्षा के क्षेत्र में सक्रिय है। ठीक, यह त्रैमासिक पत्र के रूप में, किसमें? त्रैमासिक। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस पत्रिका का संबंध भारतेंदु हरिश्चंद्र से नहीं है? निम्नलिखित में से किस पत्रिका का संबंध भारतेंदु हरिश्चंद्र से नहीं है? हाँ दोस्तों, कह रहा है निम्नलिखित में से किस पत्रिका का संबंध भारतेंदु हरिश्चंद्र से नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है आपका Kavi Vachan Sudha, option number B है Harishchandra magazine, option number C है बाल बोधनी और ऑप्शन नंबर डी है ब्राह्मण। तो दोस्तों किस पत्रिका का संबंध भारतेंदु हरिश्चंद्र से नहीं है? इसमें आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? डी सही होगा। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, क्योंकि ब्राह्मण पत्रिका का जो संपादन है वह अठारह सौ तिरासी में, क्या अठारह सौ तिरासी में प्रताप नारायण मिश्र ने कानपुर में किया था। अभी हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया था। ब्राह्मण पत्रिका का संपादन अठारह सौ तिरासी में प्रताप नारायण मिश्र ने कानपुर से किया था, ठीक। जबकि कवि वचन सुधा अठारह सौ सड़सठ में, ठीक है, कब? अठारह सौ सड़सठ में, और हरिश्चंद्र मैगजीन 1873 में और बाल बोधनी 1874 में काशी से प्रकाशित होने वाली पत्रिका थी और इसके संपादक भारतेंदु हरिश्चंद्र थे। बाल बोधनी पत्रिका स्त्री शिक्षा के प्राचार्य रथ निकली, निकाली गई थी, मतलब स्त्री शिक्षा के का प्रचार करने के लिए निकाली गई थी। कौन सी पत्रिका? बाल बोधिनी। चलिए अगला क्वेश्चन, जयद्रथ वध किसकी रचना है? जयद्रथ वध किसकी रचना है? ऑप्शन नंबर ए है आपका Jaishankar Prasad, option number B है Maithili Sharan Gupt, option number C है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और ऑप्शन नंबर डी है सुमित्रा नंदन पंत। तो क्या हो जाएगा इसमें? आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। जयद्रथ वध किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की। किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की। और इनकी अन्य रचनाएं हैं यशोधरा, साकेत, भारत भारती और पंचवटी। यशोधरा, साकेत, भारत भारती और पंचवटी। अगला क्वेश्चन, बीजक किसकी रचना है? ऑप्शन नंबर ए है सूर, ऑप्शन नंबर बी है तुलसी, ऑप्शन नंबर सी है कबीर, ऑप्शन नंबर डी है जायसी। तो बीजक किसकी रचना है दोस्तों? तुलसी की रचना है। साखी, सबद, रमैनी, इसमें यह भी शामिल है। तो बीजक किसकी रचना हो गई? तुलसी की। ऑप्शन नंबर, सॉरी, बीजक किसकी रचना हो गई? कबीर की। सॉरी दोस्तों, बीजक किसकी रचना हो गई? कबीर की। तो इसमें आपका तो बीजक किसकी रचना हो गई दोस्तों? कबीर की। किसकी हो गई? कबीर की हो गई। इसमें क्या शामिल है? साखी, सबद और रमैनी। तो बीजक किसकी रचना हो गई? कबीर की रचना हो गई। ठीक, अगला क्वेश्चन कह रहा है आपसे, नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राह्मण के संपादक थे। अभी देखिए हमने आपको बताया था प्रताप नारायण मिश्र को। ब्राह्मण के संपादक कौन थे? प्रताप नारायण मिश्र थे। कौन था? ब्राह्मण के संपादक प्रताप नारायण मिश्र। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? Option number A Mahadevi Verma, option number B Ayodhya Singh, option number C Siyaram Sharan Gupt और option number D Suryakant Tripathi Nirala. तो दोस्तों अतीत के चलचित्र बहुत ही फेमस पुस्तक है किसकी? महादेवी वर्मा की। महादेवी वर्मा की। ये आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। क्या है? दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, किस रचनाकार की पंक्तियाँ हैं यह? तो किसकी है? Option number A Tulsidas, B है कबीरदास, सी है केशवदास और डी है सूरदास। तो किसकी पंक्ति है यह दोस्तों? कबीरदास की। किसकी है? कबीर दास की। अगला क्वेश्चन, साहित्य भारती पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है? साहित्य भारती पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है? Option number A Allahabad, option number B Lucknow, option number C Varanasi और ऑप्शन नंबर डी है कानपुर। तो साहित्य भारती पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी इसमें सही होगा आपका लखनऊ। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा लखनऊ। तो दोस्तों साहित्य भारती पत्रिका जो है वह उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी सिक्स, उन्नीस सौ छियानवे पत्रिका का प्रकाशन, ठीक है, वर्ष है उन्नीस सौ छियानवे, हिंदी संस्थान लखनऊ से होता है। साहित्य भारती समस्त भारतीय भाषाओं का प्रतिनिधि करती है और यह त्रैमासिक पत्रिका है। क्या है? त्रैमासिक पत्रिका है जिसके संपादक हैं राजेश कुमार बैजल। तो अब आपसे पूछा जाए कि साहित्य भारती पत्रिका के संपादक कौन है, तो क्या हो जाएगा? राजेश कुमार बैजल। फिर से सुनिएगा, और संपादन वर्ष कौन सा है? उन्नीस सौ छियानवे। अगला क्वेश्चन, रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? ऑप्शन नंबर ए है कुरुक्षेत्र, ऑप्शन नंबर बी है उर्वशी, ऑप्शन नंबर सी है संस्कृत के चार अध्याय और ऑप्शन नंबर डी है Rashmirathi. Option number A Kurukshetra, B Urvashi, C Sanskrit के चार अध्याय और डी रश्मिरथी। तो रामधारी सिंह दिनकर ने, रामधारी सिंह दिनकर को उन्नीस सौ उनसठ में, कब? 1959, उन्नीस सौ उनसठ में भारतीय संस्कृत से संबंधित रचना संस्कृत के चार अध्याय, अर्थात आपका ऑप्शन नंबर सी संस्कृत के चार अध्याय पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। संस्कृत के चार अध्याय, ठीक है, इनकी एक जो है संबंधित रचना है इनसे, और इसी पे इनको क्या मिला था? साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया था। अगला क्वेश्चन, क्या है? श्री वेंकटेश्वर समाचार प्रकाशित होता था। श्री वेंकटेश्वर समाचार प्रकाशित होता था ऑप्शन नंबर ए कलकत्ता से, ऑप्शन नंबर बी इलाहाबाद से, ऑप्शन नंबर सी लखनऊ से और ऑप्शन नंबर डी मुंबई से। श्री वेंकटेश्वर समाचार प्रकाशित होता था कहाँ से? ऑप्शन नंबर ए कलकत्ता से, बी इलाहाबाद से, सी लखनऊ से और डी बम्बई से। तो दोस्तों ये कहाँ से प्रकाशित होता था? ऑप्शन नंबर आपका इसमें हो जाएगा डी बम्बई से। कहाँ से? बम्बई से। श्री वेंकटेश्वर समाचार बम्बई से प्रकाशित होता था। और श्री वेंकटेश्वर प्रेस की स्थापना 1871 ईस्वी में हुई या धार्मिक पुस्तकों के लिए प्रकाशन के लिए की गई थी। किसके लिए? धार्मिक पुस्तकों के प्रकाशन के लिए। हो गया। अगला क्वेश्चन, अति सूधो स्नेह को मार्ग है, अति सूधो स्नेह को मार्ग है, ठीक है। तो अति सूधो स्नेह को मार्ग है किसकी पंक्ति है आखिर में? तो दोस्तों यह किसकी पंक्ति है? ऑप्शन नंबर ए है आलम, ऑप्शन नंबर बी है बोधा, ऑप्शन नंबर सी ठाकुर और ऑप्शन नंबर डी है घनानंद। तो किसकी है? घनानंद। आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा घनानंद। अगला क्वेश्चन, पद्मावत किसकी रचना है? ऑप्शन नंबर पद्मावत किसकी रचना है? ए है कबीर, बी है जायसी, सी है सूरदास और डी है तुलसी। किसकी रचना है पद्मावत? ए है Kabir, B Jaisi, C Surdas, D Tulsidas. तो ऑप्शन नंबर इसमें बी हो जाएगा क्या? जायसी। क्या हो जाएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी आपका हो जाएगा। पद्मावत किसकी रचना है? जायसी की। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि हिंदी के समालोचक, हिंदी समालोचक के सूत्रपात के लिए भारतेंदु युग की कौन सी पत्रिका उल्लेखनीय है? हिंदी समालोचना के सूत्रपात के लिए भारतेंदु युग की कौन सी पत्रिका उल्लेखनीय है? आपका ऑप्शन नंबर इसमें ए है कविवचन सुधा, आपका बी है इसमें हरिश्चंद्र पत्रिका, सी है ब्राह्मण और डी है आनंद कादम्बिनी। तो दोस्तों हिंदी समालोचना के लिए इसमें कौन सी पत्रिका, कौन सी पत्रिका इसमें उल्लेखनीय है? आनंद कादम्बिनी। कौन सी? आनंद कादम्बिनी। हाँ, तो कौन सी पत्रिका दोस्तों? आनंद कादम्बिनी। तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? डी सही हो जाएगा, आनंद कादम्बिनी। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संग्रह है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संग्रह है। ऑप्शन नंबर ए है आपका माटी का फूल, ऑप्शन नंबर बी है चिंतामणि, ऑप्शन नंबर सी है छड़ बोले कड़ मुस्काए और ऑप्शन नंबर डी है आलोक पर्व। ऑप्शन नंबर डी क्या है? आलोक पर्व। तो इसमें कौन सा है आखिर में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संग्रह? तो है चिंतामणि। ऑप्शन नंबर बी आपका ऑप्शन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संग्रह है चिंतामणि। अगला क्वेश्चन, कौन सी रचना तुलसीदास जी की नहीं है? कौन सी रचना तुलसीदास जी की नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है दोहावली, ऑप्शन नंबर बी है गीतावली, ऑप्शन नंबर सी है रामचरितमानस और ऑप्शन नंबर डी है यामा। ऑप्शन नंबर डी है यामा। तो दोस्तों दोहावली, रामचरितमानस और गीतावली यह तीन की तीनों रचनाएँ किस किसकी हैं? तुलसीदास जी की हैं, जबकि जो यामा है यह महादेवी वर्मा की रचना है। किसकी रचना है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसमें। यामा किसकी रचना है? महादेवी वर्मा की। यामा किसकी रचना है? महादेवी वर्मा की। अगला क्वेश्चन, आदिकाल में पहेलियाँ लिखने वाले कवि थे। आदिकाल में पहेलियाँ लिखने वाले कवि थे, ये पहले ही हमने आपको दोस्तों बताया हुआ है इसके पहले वाले वीडियो में। ऑप्शन नंबर ए है Jagnik, B Khusro, C Sarahapa, D Gorakhnath. तो दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा? आदिकाल में पहेलियाँ लिखने वाले कवि थे खुसरो। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा खुसरो। अगला क्वेश्चन, उर्वशी के रचनाकार हैं, क्या है? उर्वशी के रचनाकार हैं। Option number A Jaishankar Prasad, option number B Ramdhari Singh Dinkar, option number C Maithili Sharan Gupt और ऑप्शन नंबर डी महादेवी वर्मा। तो दोस्तों उर्वशी को जो रचनाकार हैं वह कौन है? रामधारी सिंह दिनकर। कौन है? रामधारी सिंह दिनकर। आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो उर्वशी, रेणुका, रश्मिरथी, हुंकार, इतिहास के आंसू, धूप और धुआं, ये सारी की सारी रचनाएं किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर की है। फिर से सुनिए, उर्वशी, रेणुका, रश्मिरथी, हुंकार, इतिहास के आंसू, धूप और धुआं आदि जो किसकी रचनाएं हैं? रामधारी सिंह दिनकर की रचनाएं हैं। ठीक है, एक अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं। कह रहा है आलोचना नामक प्रसिद्ध समीक्षा पत्रिका के संपादक कौन थे? आलोचना नामक प्रसिद्ध समीक्षा पत्रिका के संपादक कौन थे? ऑप्शन नंबर ए है doctor Namvar Singh, option number B doctor Nagendra, option number C doctor Ramvilas Sharma और ऑप्शन नंबर डी आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी। तो आलोचना प्रसिद्ध जो पत्रिका थी, समीक्षा पत्रिका थी या, तो इसके जो संपादक हैं वह कौन है? डॉक्टर नामवर सिंह। डॉक्टर नामवर सिंह आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ठीक है, यह एक त्रैमासिक पत्रिका थी और इन्होंने जनयुग साप्ताहिक पत्रिका का भी संपादन किया है। डॉक्टर नामवर सिंह ने एक जनयुग पत्रिका थी, कौन सी पत्रिका? जनयुग पत्रिका, इसका भी संपादन इन्होंने किया है। ठीक, अगला क्वेश्चन, अंधेरी नगरी के लेखक कौन है? अंधेरी नगरी के लेखक option number A Pratap Narayan Mishra, option number B Harikrishna Premi, option number C Bharatendu Harishchandra और option number D Ram Kumar Verma. तो अंधेरी नगरी के लेखक कौन हो जाएंगे? भारतेंदु हरिश्चंद्र। कौन हो जाएगा? भारतेंदु हरिश्चंद्र। आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगला क्वेश्चन, कह रहा है सन उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित नई कविता पत्रिका के संपादक कौन थे? सन उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित नई कविता पत्रिका के संपादक कौन थे या थे? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए है Agyeya, option number B Dharmveer Bharti, option number C Naresh Mehta और ऑप्शन नंबर डी है जगदीश गुप्त। तो नई पत्रिका के संपादक कौन थे उन्नीस सौ चौवन में अगर प्रकाशित हुई तो जगदीश गुप्त, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, जगदीश गुप्त। ठीक, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है नई, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि नई कविता पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ? देखिए पिछला क्वेश्चन था कि उन्नीस सौ चौवन में नई कविता पत्रिका का संपादन कौन किया, तो जगदीश, हमने कहा आपसे जगदीश गुप्त। अब फिर कह रहा है नई कविता पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ, तो नई पत्रिका कविता का पत्रिका का संपादन कहाँ से हुआ, तो इसका प्रकाशन हुआ option number A Allahabad, option number B Bhopal, option number C Delhi और ऑप्शन नंबर डी लखनऊ। तो नई कविता पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ? इलाहाबाद से। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, इलाहाबाद से। अगला क्वेश्चन कह रहा है बुंदेलो हर बोलो की मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। तो कह रहा है यह प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता कौन है? ऑप्शन नंबर ए है Makhan Lal Chaturvedi, option number B है Subhadra Kumari Chauhan, option number C है सोहन लाल द्विवेदी और ऑप्शन नंबर डी है राम नरेश त्रिपाठी। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सुभद्रा कुमारी चौहान, सुभद्रा कुमारी चौहान। ठीक है, बुंदेलो हर बोलो की मुख झांसी की रानी। ठीक है, ये किसकी पंक्तियां हैं? सुभद्रा कुमारी चौहान की। रानी लक्ष्मीबाई की वीरता का वर्णन इसमें किया गया है, सुभद्रा कुमारी चौहान ने किया है। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और पुनः हम कुछ क्वेश्चनों के साथ अगले अंक में उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।